नमस्ते बच्चों। बच्चों, आज हम हमारे पाठ्यपुस्तक का पाठ तीसरा, सब्जियाँ, यह पाठ पढ़ने वाले हैं। सब्जियाँ मतलब वेजिटेबल्स। इस पाठ में कुछ संयुक्ताक्षर दिए हुए हैं। संयुक्ताक्षर मतलब दो व्यंजनों को जोड़ने से बने व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। चित्रवाचन है, पिक्चर रीडिंग है, देखो, समझो और बताओ। पाई हटाकर जोड़े हम। पाई मतलब एक डंडी, बीच में जो एक डंडी आती है वो हटा के कैसे शब्द बनते हैं वो आज हम पढ़ने वाले हैं। कुछ चित्र है, पिक्चर्स है, वो देखते हैं। पहला चित्र कौन सा है? फर्स्ट जो पिक्चर है बच्चा। अभी बच्चों ये जो बच्चा चित्र है तो च का आधा भाग को चा के साथ जोड़ देने पर संयुक्त व्यंजन चा बनता है। मतलब च हाफ आएगा, वो पाई हट जाती है, डंडी हट जाती है, चा चा बनता है। इन संयुक्ताक्षर का उपयोग करके बच्चा शब्द बन गया। च के साथ पाई नहीं है। दूसरा चित्र देखते हैं, चम्मच। म के साथ पाई नहीं है। तीसरा पिक्चर है लस्सी। बीच में जो स आता है फुल स नहीं आएगा, पाई मतलब उसकी डंडी हट जाएगी, लस्सी। नेक्स्ट पिक्चर है उल्लू। उल्लू, ल में पाई नहीं आएगी, हट जाएगी, ल को लू, ऐसा वर्ड है जॉइंट, उल्लू शब्द बनेगा। नेक्स्ट चूल्हा। चूल्हा वर्ड कैसे आएगा? ल हाफ आएगा, हा जॉइंट हो जाएगा, ल के साथ पाई नहीं है, हाफ ल आएगा ना। नेक्स्ट है सब्जियां। ब फुल नहीं आएगा, ब हाफ आएगा, सब्जियां। और लास्ट पिक्चर है चप्पल। प हाफ और प फुल, तो प जो है उसको पाई नहीं आएगी, मतलब डंडी नहीं आएगी, चप्पल।
अभी कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, वो वर्ड्स हम लोग पढ़ेंगे। श्रवण, सुनो और दोहराओ। पहला शब्द है शत्रुघ्न। देखो बच्चों, इसमें घ हाफ आया, पाई हट गई, पाई मतलब डंडी। भक्ष्य, कुत्ता, तथ्य, मध्य, मुन्ना, प्याला। अभी प्याला जो है, सब जो वर्ड्स पढ़े हम लोगों ने, वो बीच में जो व्यंजन है, हाफ व्यंजन, और उसकी पाई हट गई है, डंडी हट गई है। लेकिन प्याला, इधर प फुल नहीं आया, प हाफ आया, तो इधर प में पाई हट गई है, डंडी हट गई है, हाफ प है, प्याला। सम्मान, अय्यर, ज्योति, काव्या, पत्थर, बच्चा, चम्मच, लस्सी, उल्लू, चूल्हा, सब्जी, चप्पल, ग्वाला, अच्छा, ज्वाला, ग्लास। ये सब ऐसे शब्द हैं जिसमें पाई नहीं है। अभी कुछ सेंटेंस रीड करेंगे। खुशी और आनंद को हरी सब्जियां पसंद है। हरी सब्जियां मालूम है ना, ग्रीन वेजिटेबल्स। हरी सब्जियां में कौन सी सब्जी आती है? जैसे कि सोवा, पालक, मेथी, ऐसी, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस, चूल्हे का खाना स्वादिष्ट होता है। नेक्स्ट, बच्चा गुब्बारे को देखकर हंसने लगा। नेक्स्ट, कल्लू गांव का ग्वाला है। नेक्स्ट सेंटेंस, काव्या चप्पल पहनो। मुन्ना चम्मच से खाएगा। उत्पल उल्लू का चित्र बना। तो बच्चों, आप लोगों के समझ में आया कि पाई क्या है, वो पाई हट जाती है और कैसा संयुक्ताक्षर बनता है। अभी भाषण संभाषण है, पहचानो और बोलो। यहाँ पे कुछ चित्र है। पहला जो चित्र है, कौन सा चित्र है? गुब्बारा। नेक्स्ट पत्ता, तो हाफ आएगा बीच का, ता जॉइंट हो जाएगा। नेक्स्ट जो चित्र है प्याज, मतलब ऑनियन। नेक्स्ट गन्ना, मतलब शुगर कैन। नेक्स्ट ग्यारह।
नेक्स्ट रस्सी। नेक्स्ट चश्मा। और लास्ट है फव्वारा। यह भी ऐसे शब्द है, इनमें क्या नहीं है? पाई नहीं है, बीच में डंडी नहीं है। अभी वाचन है, पढ़ो। और कुछ वर्ड्स है, वो हम लोग पढ़ते हैं। मुख्य, देखो बीच का जो ख है, फुल ख नहीं आया, डंडी नहीं आई, वो डंडी को क्या कहेंगे? पाई। मुख्य, विघ्न, ज्वार, लक्ष्य, त्र्यंबक, तथ्य, ध्यान, सभ्यता, खय्याम, हल्दी, गुब्बारा, पत्ता, प्याज, गन्ना, ग्यारह, रस्सी, चश्मा, फव्वारा, दिव्य, पुष्प। कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं, वो पढ़ेंगे। घनश्याम पत्ता तोड़कर लाओ। अम्मा ने सब्जी में प्याज डाला। पुष्पा चश्मा लगाकर पढ़ो। कृष्णा गुब्बारा खरीद कर लाओ। कल्पना रस्सी पकड़ो। ज्योति फव्वारा देखो। सौम्या गन्ना तोड़कर लो। अख्तर अंकों में ग्यारह लिखो। इस तरह बच्चों, बिना पाई वाले शब्दों आपको अच्छी तरह से पढ़ना और समझना है। Thank you.